ये मूवी कैसी है, आपको ये मूवी देखनी भी चाहिए या नहीं, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। फ्रेंड्स, ये मूवी सच्ची घटना पर आधारित है। ये मूवी एक बायोपिक है बेंगलुरु की एक डॉन अग्नि श्रीधर की। बात करें इस मूवी के प्लॉट के बारे में, इस मूवी की कहानी है जयराज और उसके गैंग की। इस गैंग में जयराज के अलावा और दो लोग हैं। इनके गैंग को जुआ खेलते हुए और शहर में छोटे मोटे झगड़े करते हुए दिखाया जाता है। एक दिन एक पॉलिटिशियन जयराज को कांटेक्ट करता है इंदिरा ब्रिगेड का प्रमुख बनने के लिए। उसी दिन से ही उनके गैंग में दूसरे लोग जयराज के खिलाफ हो जाते हैं। यही इस मूवी का मेन प्लॉट है। अब मैं आपको बताता हूं कि आपको ये मूवी देखनी भी चाहिए या नहीं, आपको अपना टाइम इस मूवी के ऊपर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। मूवी के शुरुआत के 30 से 35 मिनट आपको ये मूवी थोड़ा सा बोर कर सकती है, क्योंकि मूवी के शुरुआत में स्टोरी को बिल्डअप किया जाता है और जयराज के बचपन को दिखाया जाता है कि जयराज कैसे बड़ा हुआ। फिर 30 से 35 मिनट खत्म होने के बाद एक जयराज का फाइट सीन आता है, जहां पर आपको कमाल का एक्शन सीन देखने को मिलेगा और मूवी का इंटरवल एक ऐसे सीन पर खत्म होगा कि आपको देखकर मजा आ जाएगा। फिर जब मूवी का सेकेंड हाफ शुरू होगा, सेकेंड हाफ बहुत ही एंगेजिंग है, आपको कहीं पर भी बोर नहीं लगेगा। और जब मूवी खत्म हो जाएगी, मूवी का लास्ट सीन एक ऐसे पॉइंट पर खत्म होगा कि आप मूवी के पार्ट टू को देखने के लिए एक्साइटेड हो जाएंगे। आप कहेंगे कि इस मूवी का पार्ट टू कब आएगा, फिर भी ये मूवी सबके लिए नहीं है। ये मूवी एक पॉलिटिकल एक्शन थ्रिलर मूवी है। अगर आपको इस टाइप की मूवीज देखना पसंद है तो आपको ये मूवी अच्छी लगेगी। लेकिन अगर आप इस टाइप की मूवीज देखते हैं जिस मूवी में एक्शन हो, रोमांस हो, कॉमेडी हो, थ्रिलर हो, सब कुछ हो, तो शायद आपको ये मूवी उतना ज़्यादा पसंद नहीं आएगी। अगर ये सब सुनने के बाद आपको इस मूवी को देखने के लिए इंटरेस्ट बन रहा है तो आप इस मूवी को एक बार देख सकते हैं, आपको ये मूवी अच्छी लगेगी।